हम सब एक बात से वाकिफ है कि Thugs of Hindustan बॉक्स ओफिस पर बुरी तरीके से डूम्ड हो गई है जी हाँ दोस्तो जहाँ पर फिल्म ने अपने स्टार्टिंग दिन जानी कि Day 1 के दिन बहुत ही huge amount collect किया था और इस amount ने सारे फिल्मों की record को पीछे छोड़ दिया था क्योंकि बच्चन सहब हैं इसमें आमिर खान है फातिमा सनाशेक और केट्रीना कहफ है तो बहुत ज़्यादा इसकी चर्चाएं थी राइट इसे में दोस्तो इस फिल्म ने धीरे धीरे decline growth सामने आती है और ये फिल्म धीरे धीरे doomed होती जाती है अब इसी बात से नाखुश दोस्तो आमिर खान ने एक फैसला लिया है रिपोर्ट्स की माने तो आमिर खान जी ने profit sharing के लिए मना कर दिया है ज्यादेतर हम सबको पता था कि आमिर खान जो है वो अपनी तो फीस लेती ही लेते हैं उसके साथ साथ फिल्म के business में अपनी profit sharing भी लेते हैं जो कि एक smart move है और यह move आमिर खान नहीं सबसे पहले industry में शुरू किया था तो ऐसे में दोस्तों Tugs of Hindustan में जिस तरीके से decline हुआ है तो profit तो बहुत ही मुश्किल से film achieve कर पाएगी अभी तो initial cost को ही पार कर जाए यहीं बड़ी बात होगी तो ऐसे में आमिर का decision बहुत जादा काबिले तारीफ है और इसी सिल्सिले में वो यश्राज के जो सुप्रीमों है यानि कि आदित्य चोपड़ा जी है उन से मिलने वाले हैं जल्द और आदित्य चोपड़ा से मिलकर बातचीत करकर वो इस decision पर अमल करेंगे वह आपको क्या है कहना आमिर के decision को लेकर comment section में ज़रूर बताया और यह तरह से सही भी है राइट तो सारी बा पाले हो जख तो सुपड़ा झाएट।